तो बहुत दोस्त स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चनल कोलेज अपडेट बाई अजीद बकसर के साथ तो दोस्तों आपको पता होगा कि वन की सब्सक्राइबर हो चुका है बहुत से चातर कमेंट करते हैं वाटसप से कि सर आपको हम देखे नहीं है किरिप क्याका है तो कमेंट कीजेगा कि सर आप फेस्वावाग वीडियो एक बनाए है आपको देखना है तो कमेंट आप करेंगे तो फैस वाला वीडियो को अपने support दिया आपको तहे दिल से धन्य बाद तो दोस्तों बता दे कि part 2 का result सबसे पहले इस channel के माध्यम से प्रकासित किया गया था जो हम 10 बजे रात को वीडियो upload किये थे इसके बाद सब को पता चल गया है कि part 2 का result आ गया है सबसे पहले हम upload किये थे और share किये थे तो आपको बता दे कि पहले तो यह सोचने वाली बात है कि part 2 का result में जो भी BAC का छात्र का result pending गड़बड़ी हो चुका है उन छात्रों से बता दे कि पहले तो सोचने वाला बात है कि जो commerce का result जारी हुआ था वह लगबग 9 या 10 को प्रकासित हुआ तो लगबग में यह भी अप्रेल में सबसे सोचने बात है कि 31 मार्च 2020 सबसे पहले PDF जब आया था हमारे पास तो हम ही सोचे कि जब यह result का प्रकासंडे 31 मार्च 2020 है तो इतना लेट क्यों सबसे पहला कुछ जैने कि अतना लेट क्यों 20 दिन हो गया प्रकासित क्यों था आपको बता दे कि देखे क्या हूबगा था कि Commerce का रिजल्ट आपका नौ या दोस को पेंडिंग रिजल्ट दिखा रहा है तो उनलों के कारण इस रिजल्ट को रोका गया था और सकमर्स का रिजल्ट जारी हुआ तब पर उसमें गड़बड बहुत हुआ करतें देशर आपका बताया हुआ ८ार्सुचह वा बन बताये था 18- suppression की रिजल्ट आप है आपको बताए थे बटने को नहीं आया चैनल के माथ हम से सबसी पहले मिलेगा और आपका हुई हुआ और और सबसे पहले आपको बतादे कि यह का रीजल्ट कब आएगा कि वहाथ साइंस और एक है कमर्स आप समझदें कि इस मंठ के लाश्ट में तो चांसक्म है अब क्योंकि उसको रिजल्ट प्रकासित करने उसमें ज्यादा बच्चीएं और ज्यादा बच्ची खुने के कारण उनका रिजल्ट थ्टोत ठीक से निकाला जाएगा उसमें लेट हो सकता है इस लाश्ट या अगले मैशना के फर्स्ट वीक में रिजल्ट आने का संभावना है तो उनका भी peria perform छोगा बट थ्यार होने को मिलाना पड़ता तौब परकास्यथ के जाता है तो यहां पर देख नहींुद है कि पृषाथ कॉलेज की का अपका अफ्रस है अगले सथर जो एक्जाम देते हैं उनका ही दीकत होथा है इसे इसब का विढोले हो कि देखे इंका इंका अलग-अलग है और यहां पे पर्मोटेट का अंतरा यहीं होता है यहां पर देख रहे हैं कि यहीं होता है जिनका रिजिट्रेशन अलग है और यहीं का पर्मोटेट हो गया है तो में निदानी है कि देखे बिक क्या करेगा कि कोई बता नहीं यहां पर देख रहें कि 31 मार्च को जब पब्लिश हुआ था तो इसको 31 मार्च को ही पब्लिश कर देना चाहिए था यह 20 दिन रोका यानि अधर पीडिएफ त्यार कर रहा है यह पता नहीं अगर कोई भी जनकारी होगा तो इस चनल के माध्यम से मिल जाएगा अगर अधर पीडिएफ नहीं त्यार किया और वह रिजल्ट प्रकासित नहीं किया जो अधर पीडिएफ त्यार करेगा उसका प्रकासित नहीं होगा तो आपका लॉक्डाउन खूलते ही आपको कॉलेज से कंडेक्ट कंटेक्ट जाकर करना है और उनको यह बताना है कि हमारा यह हो चुका है अगर प्रमोटिर हो गए होंगे तो हमारे अनुशार तो क्या होता है कि अगले सत्र में जब आइडिमीशन होगा आपका तो ठर में हो जाएगा और प्रमोटिर जो जिस सब्जेक्ट में है उसमें क्या होगा कि पाट्टू का रिजल्ट जबा जाएगा और पाट्टू का रिजल पहला हुआ और देखिए अधर PDF आ जाता है होगे सही हो जाता है तो ठीक है नहीं तो आपका यहीं उपाय है इसके बाद कोई उपाय नहीं है और बहुत से चाहतर कर रहें कि अंख हमारा कम आ चुका है तो आपका हो ही जाएगा नहीं दोड़ेंगे तो नहीं होगा इस तरह सब्सक्राइब के सब्सक्राइब करना है तो कमेंट कीजेगा आपका कमेंट का इंतिजार रहेगा कमेंट सबको करना है फिर मिलते हैं नेक्स्ट विए बाई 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 टेक कियर